आज की कहानी उस समय की है जब इंसान गुफाओं में रहता था। इस वक्त इंसान सिर्फ एक चीज के लिए जीता था और वो चीज थी खाना। उसे जब भी भूख लगती थी तो वो कुछ भी और किसी को भी खा लेता था। इस वक्त के इंसान भी ईश्वर में यकीन रखते थे और हर कबीला अपने अपने तरीके से ईश्वर को पूजता था। ये उस समय की कहानी है जब इंसानों के पास कोई भाषा नहीं थी। वो आपस में इशारों में या चीख चिल्लाकर एक दूसरे से बात करते थे। वैसे भाषा का ज्ञान ना होने के कारण कभी कभी उन्हें इसकी कीमत भी चुकानी पड़ती थी। हमारी आज की कहानी कैन कबीले से शुरू होती है, जिसके दो आदमी अकेले में आराम कर रहे थे। अब हम डोना कबीले के लोग देखते हैं जो शिकार करने के लिए आगे बढ़ रहे थे। उनकी नजर जैसे ही कैन कबीले के दो लोगों पर पड़ती है तो वो उन पर हमला कर देते हैं। हालांकि कैन कबीले वाले उनका मुकाबला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन डोना कबीले वालों की संख्या ज्यादा थी और वो उन्हें मार देते हैं, या कह लीजिए उनका सिर काट देते हैं। इस कैन कबीले की लड़की का नाम रीना है और वो अपने भाई के लिए पानी लेने आई थी। अब वो जैसे ही अपने भाई को पानी देने आती है तो उसके सामने उसके भाई की लाश पड़ी थी। दरअसल रीना जब पानी लेने गई थी तभी डोना कबीले वालों ने उसके भाई को मार डाला था। अब रीना जल्दी जल्दी जाकर अपने कबीले वालों को सब बताती है और उसके इशारे समझकर पूरा कबीला वहीं आ जाता है जहां उसके भाई और भाई के साथी की लाश पड़ी थी। उन दोनों की लाशें देखकर पूरा कबीला उदास हो जाता है, मगर कबीले का सरदार आंद्रे बिल्कुल उदास नहीं होता। वो उन हमलावरों से बदला लेने का फैसला करता है जिन्होंने उसके आदमियों को मारा था। दूसरी तरफ डोना कबीले के लोग रीना के भाई और उसके साथी का दिमाग खा रहे थे। उन्होंने मूसा नाम के लड़के को कैदी भी बना रखा था जो उन्हें अभी अभी जंगल में भटकता मिला था। डोना कबीले के लोग जो मांस खा रहे थे उसकी गंध दूर दूर तक फैल जाती है और ये गंध भेड़ियों का ध्यान अपनी तरफ खींच लेती है। अब डोना कबीले वाले कैदी मूसा को खोलने लगते हैं ताकि वो उसे भी मार कर खा जाएं। अचानक तभी कई भेड़िए आकर उन पर टूट पड़ते हैं और देखते ही देखते सभी को मार कर खा जाते हैं। इस हमले से सिर्फ एक आदमी बचा था और उसका नाम मूसा था। हालांकि मूसा को भी भेड़िए जख्मी कर देते हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी जान बचाने में कामयाब हो जाता है। अब वो भागकर इस जगह से दूर जाना चाहता था, लेकिन बीच रास्ते में ही वो बेहोश हो जाता है। उधर कैन कबीले का सरदार आंद्रे भी अपना बदला लेने के लिए हमलावरों को ढूंढ रहा था जिन्होंने रीना के भाई को मारा था। इसी बीच उसकी नजर मूसा पर पड़ती है जो जख्मी और बेहोश था। अजनबी मूसा को देखकर आंद्रे जैसे ही उसे मारने लगता है तभी रीना उसे रोक लेती है। आंद्रे उसे दूर हटाने की काफी कोशिश करता है, लेकिन रीना उसे समझाती है कि ये निर्दोष है क्योंकि जिन लोगों ने मेरे भाई को मारा था उनके पास सिर काटने वाले हथियार थे। आंद्रे ना चाहते हुए भी उसकी बात मान लेता है, जिसके बाद पूरा कबीला वहां से चला जाता है। उनके जाने के बाद रीना मूसा के जख्मों पर जड़ी बूटियों का लेप लगाती है ताकि मूसा की जान बच सके। दूसरी तरफ आंद्रे डोना कबीले वालों को घेर घेर कर मारने लग जाता है। उसने फैसला कर लिया था कि वो पूरे डोना कबीले को मारकर पूरी दुनिया का सरदार बन जाएगा। दरअसल आंद्रे को लग रहा था कि पूरी दुनिया में सिर्फ दो ही कबीले हैं, एक कबीले का नाम डोना और दूसरे का नाम कैन है। मगर ये दुनिया आंद्रे की सोच से बहुत बड़ी थी और इस पर राज करना इतना भी आसान नहीं था जितना आंद्रे सोच रहा था। अगले दिन मूसा को भी होश आ जाता है, लेकिन अभी भी उसकी तबीयत खराब थी। आज रीना ने पहली बार उसे ध्यान से देखा था, जिसके बाद मूसा उसे अच्छा लगने लग जाता है। थोड़े ही दिनों में मूसा अच्छा भला हो जाता है और रीना उसे घुमाने ले जाती है। इसी बीच रीना कुछ देखकर डर जाती है, लेकिन बेफिक्र मूसा आगे बढ़ता जा रहा था। अचानक वो जमीन पर बैठकर कुछ सूंघने लगता है, जिसके बाद उसे खतरे का एहसास हो जाता है। इससे पहले वो दोनों खतरे को समझ पाते, तभी कुछ शिकारी जमीन से बाहर निकल आते हैं। अब वो बाहर आकर जल्दी जल्दी मूसा को चारों तरफ से घेर लेते हैं। मूसा के हाथ में किसी जानवर की चमड़ी थी और उसमें उसने पत्थर डाल रखा था। वो उसे घुमा घुमा कर सबको डराता है और फिर मौका देखकर वहाँ से भागने लगता है। उधर रीना के सामने भी एक शिकारी था, लेकिन रीना पहले उसे पत्थर मारकर बेहोश करती है और फिर एक बड़े से पत्थर से उसका सिर कुचल देती है। उधर भाग रहे मूसा के सामने एक भालू आ जाता है, लेकिन मूसा उसे बिल्कुल नहीं डरता। भालू को देखकर शिकारी बहुत डर जाते हैं, जिसके बाद भालू उन पर हमला कर देता है। वो कई शिकारियों को मारकर वहाँ से चला जाता है। इसके बाद बचे हुए शिकारी मूसा के पास आते हैं। भालू को सामने देखकर मूसा बिल्कुल नहीं डरा था और उसकी यही बहादुरी देखकर सभी शिकारी उसके सामने झुक जाते हैं। उसी रात वो मूसा और रीना को अपने कबीले में ले आते हैं और नाच गाकर उनका स्वागत करते हैं। अगले दिन मूसा और रीना शिकारियों के कबीले से चले जाते हैं और दोनों फिर से जंगल में भटकने लग जाते हैं। रीना मूसा को अपने कबीले में ले जाना चाहती थी, लेकिन मूसा उसकी बात नहीं मानता। दूसरी तरफ जंगल में एक भूखी प्यासी लड़की अकेली भटक रही थी और इस लड़की का नाम सीलो था। वो भटकते भटकते रीना के पास पहुंच जाती है और उसकी हालत देखकर रीना उसकी मदद करने लग जाती है। थोड़े ही दिनों बाद सीलो की हालत सुधर जाती है, जिसके बाद वो रीना और मूसा के साथ ही रहने लग गई थी। अब जैसे जैसे दिन बीत रहे थे, वैसे वैसे सीलो और मूसा एक दूसरे के करीब आने लग जाते हैं। कुछ महीनों बाद डोना कबीले के लोग एक भालू का पीछा कर रहे थे ताकि वो उसे मारकर खा सकें। अचानक उनकी नजर जख्मी रीना पर पड़ती है जो बेहोश थी। दरअसल वो जिस भालू का पीछा कर रहे थे उसी भालू ने कुछ देर पहले ही रीना को जख्मी किया था। अब डोना कबीले वाले जल्दी जल्दी रीना को उठाकर अपने कबीले में ले आते हैं। वो अभी उसे देख ही रहे थे कि तभी सरदार आंद्रे के आदमी उन पर हमला बोल देते हैं। अब दोनों कबीलों वालों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और इसी बीच मूसा भी सीलो के साथ वहां पहुंच जाता है। वो जहां रीना को बचाने आया था, लेकिन जब आंद्रे के आदमी उस पर हमला करने की कोशिश करते हैं तो वो भी उनसे लड़ने लग जाता है। थोड़ी ही देर बाद आंद्रे के आदमी भाग जाते हैं, मगर डोना कबीले वालों ने उसके एक आदमी को पकड़ लिया था और उस आदमी का नाम बॉक था। मूसा ने लड़ाई में डोना कबीले की मदद की थी, जिस कारण डोना कबीले का सरदार उसका धन्यवाद करता है। सीलो की हालत अचानक खराब हो जाती है क्योंकि वो मूसा के बच्चे की मां बनने वाली थी। डोना कबीले के लोग उसकी मदद करते हैं क्योंकि मूसा ने कबीले की मदद की थी। कुछ ही देर बाद मूसा कबीले वालों को लड़ाई के दांव पेच सिखाने लग जाता है, जबकि दूसरी तरफ कबीले की औरतें सीलो को संभाल रही थीं। उधर आंद्रे का आदमी बॉक, रीना और कबीले का एक आदमी गुफा में बैठे थे।
बॉक को जानबूझकर गुफा में रखा गया था ताकि वो भागने की कोशिश ना कर सके। इस कबीले के पास जेल नहीं थी और वो अपने कैदी को इसी तरह रखते थे। रीना इसलिए गुफा में थी क्योंकि वो यहाँ आराम करना चाहती थी। अचानक बॉक एक पत्थर उठाकर कबीले के आदमी को मार देता है। फिर वो कबीले के सरदार का ताज चुराने की कोशिश करता है, जो इस समय गुफा में ही पड़ा था। वो ताज चुराकर आंद्रे को देना चाहता था, लेकिन रीना उसे ऐसा करने से रोकती है। बॉक उसकी बात नहीं मानता और वो रीना पर भी वार करता है। अब जख्मी रीना गुफा से बाहर आकर मदद मांगती है और उसी समय बॉक ताज उठाकर भागने लग जाता है। मूसा जल्दी जल्दी पहले रीना को देखता है और फिर वो बॉक को पकड़ लेता है। वो उसे पीट पीट कर मार देता है और उसके बाद उसका गला काट देता है। अब मूसा बॉक का कटा हुआ सिर कबीले वालों को दे देता है, जिसे वो बड़े मजे से खा जाते हैं। वैसे डोना कबीला वही कबीला था जिन्होंने रीना के भाई को मार डाला था और इसी कबीले को जीतकर आंद्रे पूरी दुनिया का सरदार बनना चाहता था। थोड़ी ही देर बाद पूरा कबीला रीना की मौत का मातम मना रहा था क्योंकि बॉक के हमले के कारण उसकी जान चली गई थी। अगले दिन सरदार आंद्रे डोना कबीले पर फिर हमला कर देता है। अब दोनों कबीलों के बीच जोरदार लड़ाई होती है और मूसा भी इस लड़ाई में आंद्रे के आदमियों से लड़ता है। लड़ाई के आखिर में एक भालू आ जाता है और वो आकर आंद्रे को मार देता है। फिर मूसा डोना कबीले के लोगों को बचाने के लिए उस भालू से लड़ पड़ता है और आखिर में वो उसे मार देता है। इस लड़ाई में डोना कबीले के सरदार की मौत हो गई थी, जिसके बाद पूरा कबीला मूसा को सरदार मान लेता है। कहानी के आखिर में सीलो एक बेटे को जन्म देती है, जिसे देखकर मूसा को ऐसा लगता है कि जैसे उसका बेटा पूरी दुनिया पर राज करने के लिए पैदा हुआ है। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।